हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, शिक्षा भर्ती जुड़ी मैं जानकारी आपके पास हमेशा लाता हूं और दो अपडेट आज निकल के सामने आई हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। साथ में दोस्तों, आपने मेरी एक्टिवा सिक्स जी स्कूटी की जितनी शुभकामनाएं दी, जितनी बधाई दी हैं, उसकी दिल से धन्यवाद दोस्तों। तो काफ़ी आपने बधाई दी हैं और सभी को बहुत बहुत दिल से धन्यवाद दोस्तों। तो चलें आज की अपडेट हम देख लेते हैं। दोस्तों, मेरा ये सेकंड चैनल है ए के शर्मा के नाम से है, तो प्लीज़ इसे भी सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों। इसकी जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो चलें आज की अपडेट देख लेते हैं। तो पहली अपडेट ये है दोस्तों कि एक आदेश जारी हुआ है उनतीस दस दो हज़ार इक्कीस को। जैसे आपको मालूम है कि तीस तारीख तक आपको पदभार ग्रहण करना था, उसके संबंध में दोस्तों आज लास्ट डेट है, आज तीस तारीख है दोस्तों। तो यदि आपने अभी तक ग्रहण नहीं किया है पदभार तो प्लीज़ कर लें दोस्तों, क्योंकि इसके बाद आपकी प्रॉब्लम्स बढ़ने वाली हैं। हालांकि मेरे परिवार से जितनी भी भाई बहनों का सिलेक्शन हुआ है उन्होंने अपने स्कूल में ज्वाइनिंग ले ली है, सभी जागरूक हैं, तो उसके लिए तो आपको दिल से धन्यवाद। लेकिन अभी भी किसी ने नहीं ली है तो डेफिनेटली आपको स्कूल ज्वाइन कर लेना चाहिए दोस्तों। तो ये लास्ट जो है आदेश उन्होंने जारी किया है, तो आप प्लीज़ आज तारीख है तीस, तो आप पदभार ग्रहण कर लें, क्योंकि इसके बाद फिर आपको प्रॉब्लम्स आ सकती है। दोस्तों, जैसे आपको मालूम है कि वर्ग एक और वर्ग दो की संशोधित सूची जो है वो जारी की गई है। तो संशोधित सूची में जिनका नाम है उनके एक हफ्ते में फिर करना होगा वेरिफिकेशन। तो यदि आपका नाम है तो वेरिफिकेशन कराना होगा। यहाँ पर यदि आप देखेंगे पूरी न्यूज़ को तो चाइनीज शिक्षकों के मामले में बैकफुट पर आए स्कूल शिक्षा विभाग ने शुक्रवार को एक और आदेश जारी किया। भोपाल और रीवा संभाग के उन चाइनीज शिक्षकों को एक हफ्ते के भीतर अपने दस्तावेजों का वेरिफिकेशन कराना होगा जिनका नाम संशोधित सूची में शामिल है, है ना। तो आयुक्त लोक शिक्षण संचालय कार्यालय द्वारा जारी आदेश में ये बताया गया है दोस्तों। तो जैसे आप देख रहे हैं, आयुक्त लोक शिक्षण संचालय कार्यालय द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि इन चयनित शिक्षकों को जिला शिक्षा अधिकारी स्तर पर दस्तावेजों का वेरिफिकेशन कराना होगा। गौरतलब है कि विभाग ने चयनित शिक्षकों की नियुक्ति के मामले में जो है दोस्तों पाँच अक्टूबर को जारी की गई थी बारह हजार तैंतालीस चाइनीज शिक्षकों की कैटेगरी के मामले में सामने आई विसंगतियों के बाद में इसका संशोधन किया गया था। भोपाल और रीवा के अलावा अभी अन्य संभागों के लिए कोई आदेश नहीं है। हालांकि धीरे धीरे सभी संभागों से ये आदेश निकलेंगे। जिनकी भी कैटेगरी चेंज हुई है दोस्तों, उनका जो document verification है अब वो एक बार फिर से किया जाएगा। तो इसके लिए भी आप तैयार रहें। यदि वर्ग एक और वर्ग दो की सूची है और उसमें आपका जो नाम है उसके आगे कैटेगरी चेंज हुई है तो ये आपको कराना होगा दोस्तों। तो अपने जिला शिक्षा अधिकारी जो भी जिला कार्यालय है उनसे संपर्क बनाए रखें और हमारे पास भी जैसे अपडेट आती है तो हम आपके पास लाएंगे ही लाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।